आज हम बनाने वाले हैं फ्रैंकी और फ्रैंकी बनाने के लिए मैंने मैदा लिया है और इसमें डालने वाली हो मैं एक चमच तेल और साथ में नमक, दही, तारी चीज़ें अच्छे से मिक्स कर लेंगे और पानी के साथ इसका आटा लगा लेंगे आटे को बहुत अच्छे से बून लिया है और अब फ्रैंकी का आटा तयार है नॉन स्टिक तवा लिया है और ये बेल कर इस पर रखती है अब इसको कच्छा ही पकाएंगे अभी जब हमें सर्व करना होगा ताम ही इसको हम पूरा पकाएंगे पहले हम सारे कच्छी रोटिया बना लेते हैं अब एक नॉन स्टिक तवा लेंगे उस पर ये फ्रैंकी रखेंगे और दोनों साइट से अच्छे से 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 के मैंने इसे घी से से का अब इसके वपर मैंने लगाया मियोनी टोमेटो केचप पास्ता सॉस भी लगा दी मैंने और इसके वपर मैंने डाला है दूद में डाल दिये थे 15 मिनिट के लिए ने बिगो कर रख दिया था अब ये भी केसर वाला दूद इसमें डाल देंगे बॉइल आ चुका है गैस लो फ्लेम पर कर देंगे और इसके अंदर डालेंगे चीनी और लाइची पाउडर और इसको आदा होने तक पकाएंगे य इसकी कंसिस्टेंसी देखिए पॉफेक्ट है अब प्लेटिंग कर लेते हैं रसमलाई में जो है रसगुला मैंने पहले ही बना लिया था तो इसका मैं जो है सिरफ पूरा निकाल दूँगी और इसमें प्लेट करेंगे उपर से डालेंगे दूद पिस्ता से गार्निश करें रसमलाई तयार है आज हम बना रहे हैं चने की दाल के चावल और चने की दाल को मैंने दो कर बिगो कर रख दिया था और अब इसका पानी स्ट्रेंड कर लेते हैं और चावल को भी दो लेते हैं बनाएंगे कुकर में और कुकर में निलिया इसमें मैं डालूंगी घी इसमें पानी डाल दिया है कोकर का दकन लगा जेते हैं और दो सीटी हाई फ्लेम पर आएंगी फिर हमारे चावल तयार हो जाएंगे देखिए चावल बनकर तयार है आप यह मेरी रेसिपी को फॉलो करना आज हम बना रहे हैं काले चनी की सबजी और काले चनी को मैंने वोश करके राद भर बिगो कर रख दिया था और अब इसको बना लेते हैं कुकर में बनाइंगे इसको और इसमें डालेंगे नमक आदे गंटे के लिए लो फ्लेम पर हम इसे पकाएंगे जब तक चनाना गल जा है चना गल चुका है बहुत अच्छे से ये बॉइल हो चुकी है अब इसको जो है हम फ्राइपैन लेंगे और तड़का लगाएंगे गी डाला है हिंग डाली है जीरा देगी लाल मिर्च लाल मिर्च और तड़का चने में डाल दिया है ये दिखिए दोस्तों ये कितनी टेस्टी बनी है सबजी और आप ये रेसिपी ज़रूर फोलो करना थैंक यू तो आज बनाते हैं डाल गुना कॉफी और इसको बनाने के ल जट पट से हमारी कॉफी तयार हो जाएगी गरम पानी मैंने इसमें डाल दिया है अब इसको पीस लेते हैं देखिए इसका कलर इतना बड़ी आया है और मुझे एक सेकंड लगा इसको करने में अगर मैं इसको हाथ से फेटती तो मुझे बहुत टाइम लगता 15-20 मिनिट ल तेखिए दूर अच्छे से बॉइल हो चुका है आप इसको कप में डालेंगे जो कॉफी का मिक्सचर है दो से तीन चमबच हम इसमें डालेंगे और इस अच्छे से मिक्स कर लेंगे हमारी डाइल गोना कॉफी बनकर तयार है थैंक यू